नमस्कार व्यूअर्स, मैं हूं amish devgan और आप देख रहे हैं देश का सबसे लोकप्रिय prime time show Aar Paar. MCD से BJP की विदाई हो गई है और पहली बार MCD में आम आदमी पार्टी का परचम लहराया है, कब्जा हो गया है। उधर कांग्रेस ने खराब प्रदर्शन का एक नया नवेला रिकॉर्ड बनाते हुए 250 सीटों वाली MCD में मात्र 9 सीटें जीती है, या फिर कहें तो वो 9 सीटों पर सिमट गई है। और कहा जा रहा है कि कांग्रेस के जो उम्मीदवार जीते भी हैं वो भी पार्टी नहीं बल्कि अपने बलबूते पर जीत के आए हैं। लेकिन सवाल है कि आखिर इस जनादेश का बड़ा संदेश क्या है, क्योंकि भारतीय जनता पार्टी कह रही है कि MCD की सत्ता भले ही चली गई है, लेकिन 2017 के मुकाबले दिल्ली में हमारा वोट शेयर करीब 3% बढ़ गया है, जबकि 2020 की विधानसभा चुनाव की तुलना करें तो आम आदमी पार्टी का वोट प्रतिशत करीब 12% कम हुआ है। सवाल है कि क्या यह सियासी इक्वेशन करीब ढाई साल बाद दिल्ली में होने वाले विधानसभा चुनाव के लिए नई तस्वीर पेश कर सकती है? आज इस सवाल पर हम 360 डिग्री वाली चर्चा भी करेंगे और विश्लेषण भी करेंगे। लेकिन सवाल यह भी है कि आखिर BJP से लेकर आम आदमी पार्टी के दिग्गजों के क्षेत्र में किसका कैसा प्रदर्शन रहा है, आज इस पर भी चर्चा जरूरी है। तो आज MCD के रिजल्ट पर होगी देश की सबसे बड़ी बहस। MCD के का जनादेश क्या 2025 के लिए बड़ा संदेश है, क्योंकि मीनाक्षी लेखी के इलाके में बुरी तरह हारी है भारतीय जनता पार्टी, BJP के प्रदेश अध्यक्ष के इलाके में, adarsh gupta के इलाके में बुरी तरह हारी है BJP, सत्येंद्र जैन के इलाके में आम आदमी पार्टी बुरी तरह से पिटी है, तो मनीष सिसोदिया के इलाके में भी आम आदमी पार्टी की बुरी हार हुई है। तो कुल मिलाकर इस चुनाव का लब्बो लबाब क्या है, इस चुनाव का जिस्ट क्या है, अगले 55 मिनट में मेरे साथ जुड़ जाइए।
ही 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 हंस देल, ही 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 हंस देल, रिंकिया के पापा, ही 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 हंस देल, रिंकिया के पापा।
उनके कई झूठे दावे आज झूठ साबित हुए हैं, चाहे उन्होंने कहा हो कि 20 सीटें BJP की आएंगी।
प्रचार प्रसार की जीत हुई है और जो जनता के विषय थे, जो मुद्दे थे, वो शायद अभी भी दबे रह गए। नगर निगम चुनाव के फैसले आए हैं और मैं जनता के इस फैसले का विनम्रता के साथ स्वागत करता हूं।
एक छोटी सी पार्टी आम आदमी पार्टी ने आज विश्व की सबसे बड़ी पार्टी भारतीय जनता पार्टी को दिल्ली के रण के मैदान में हराने का काम किया है।
2024 में मोदी वर्सेस केजरीवाल, आम आदमी पार्टी वर्सेस भारतीय जनता पार्टी।
इतना प्यार दिया आपने, इतना विश्वास किया आपने मेरे ऊपर, इसके लिए मैं आपका ऋण कभी नहीं चुका सकता।
दिल्ली विधानसभा में बंपर जीत के बाद अब MCD पर भी आम आदमी पार्टी का कब्जा हो गया। पंद्रह साल से MCD की गद्दी BJP के पास थी। सबसे पहले स्कोरबोर्ड देख लीजिए। 250 सीटों वाली MCD में आम आदमी पार्टी को 134 सीटें मिली, BJP को 104 सीटों पर जीत मिली और कांग्रेस 9 सीटों पर सिमट गई। अब सवाल है कि क्या MCD के नतीजों में कोई बड़ा संदेश छुपा है? आज इस पर हम 360 डिग्री वाला विश्लेषण करेंगे। लेकिन इसी बीच BJP के amit malviya के एक ट्वीट से सियासत गर्मा गई है। वो कह रहे हैं कि जिसके पास नंबर होंगे मेयर उसी का होगा। सवाल है कि आखिर इस बयान का क्या मतलब है? आज इन तमाम मुद्दों पर होगी सबसे बड़ी राजनीतिक बहस। MCD का जनादेश 2025 के लिए संदेश।
MCD का जनादेश 2025 के लिए क्या है संदेश? लेकिन MCD नतीजों पर 360 डिग्री वाला विश्लेषण सुनिए, aar paar का सुप्रसिद्ध विश्लेषण। हालाँकि विश्लेषण आजकल कई लोग दिखा रहे हैं। पहला तथ्य, विधानसभा के बाद अब MCD से भी कांग्रेस का बोरिया बिस्तरा सिमट गया है। बहुत बुरी हार हुई है कांग्रेस पार्टी की। दूसरा तथ्य, कांग्रेस के 9 उम्मीदवार जीते हैं और उन 9 में से भी 7 मुस्लिम चेहरे जीत कर आए हैं। तीसरा तथ्य जो कि बड़ा महत्वपूर्ण है, जोरदार मुकाबले में आम आदमी पार्टी की जीत हुई है, लेकिन 2020 के विधानसभा चुनाव के मुकाबले 12% वोट भी कम हुआ है। यह भी बड़ा महत्वपूर्ण तथ्य है। चौथा तथ्य, मुस्तफाबाद की सभी पांचों सीटों पर आम आदमी पार्टी की हार हुई है। ओखला की कुल 5 में से 4 सीटों पर आम आदमी पार्टी की हार हुई है। पांचवा तथ्य, BJP का वोट शेयर 2017 के विधानसभा के मुकाबले करीब, माफ करिए, 2017 के MCD के मुकाबले 3% बढ़ गया है। बढ़ता हूं मैं आगे, आ, जो कि बड़ा महत्वपूर्ण तथ्य है वो छठा तथ्य है, मनीष सिसोदिया और सत्येंद्र जैन के क्षेत्र में आम आदमी पार्टी को जोर का झटका लगा है। मनीष सिसोदिया शराब मंत्री हैं, सत्येंद्र जैन जेल में हैं। इनके मसाज के वीडियो बड़े सारे आ, आ, चुनावों के दौरान आए थे और उनका इंपैक्ट पड़ता हुआ दिखा है। यानी करप्शन के मुद्दे पर आम आदमी पार्टी को जोरदार झटका दिया है इनके इलाके की जनता ने। आ, बड़ा सवाल यह है, हार के बावजूद क्या 2025 के लिए BJP की जमीन मजबूत हो रही है जैसा BJP दावा कर रही है? यह बड़ा सवाल है। लेकिन मेरे साथ कौन-कौन जुड़ रहा है? मेरे साथ गौरव भाटिया भारतीय जनता पार्टी के प्रवक्ता हैं, साथ ही सुप्रीम कोर्ट एडवोकेट है। मेरे साथ कुलदीप कुमार हैं, विधायक आम आदमी पार्टी के। मेरे साथ कांग्रेस का चेहरा है मुदित अग्रवाल, प्रवक्ता है कांग्रेस पार्टी के। मजबूत दिल चाहिए आज कांग्रेस को जुड़ने के लिए। बहुत बुरी और शर्मनाक हार हुई है दिल्ली के अंदर कांग्रेस पार्टी की। मेरे साथ रामकृपाल सिंह जुड़ेंगे जो कि जाने माने पत्रकार हैं। मेरे साथ संजय कुमार जुड़ेंगे, जाने माने चुनाव के विश्लेषक। वो दोनों भी मेरा साथ देंगे। लेकिन सबसे पहले बधाई आपको कुलदीप कुमार, आपकी जीत के लिए, आम आदमी पार्टी की जीत के लिए। लेकिन मेरा बड़ा सवाल यही है कि आज की जीत आपने दर्ज करी है। कुलदीप कुमार जी, आवाज मिल रही है आपको? लगता है उन तक आवाज नहीं।
हाँ बिल्कुल अमीश जी, आवाज मिल रही है आपकी।
जी जी कुलदीप जी, मेरा सवाल बहुत सीधा है और बहुत डायरेक्ट है। जो जीत आपकी हुई है, लेकिन जिस तरह का आ, आप लोग हुंकार भर रहे थे कि 20 सीटों पे BJP से बढ़ जाएगी और आम आदमी पार्टी को 200 आ जाएंगी, क्या आपको लगता है कि कहीं ना कहीं एक रियलिटी चेक आपके लिए भी है? आपका वोट शेयर 12 परसेंट कम हो गया है विधानसभा चुनाव के लिहाज से।
देखिए अमीश जी, मैं आपको भी बधाई देता हूं, शुभकामनाएं देता हूं और दिल्ली की जनता का भी आभार व्यक्त करता हूं, उनको शुभकामनाएं देता हूं कि उन्होंने दिल्ली के बेटे arvind kejriwal जी के ऊपर अपना आशीर्वाद और प्यार देकर दिल्ली की MCD में भारतीय जनता पार्टी के 15 साल के कुशासन का अंत करने का काम किया और आज दिल्ली के लोगों ने इतना आशीर्वाद और इतना प्यार दिल्ली के बेटे arvind kejriwal को दिया।
जी।
और आपको पता है कि किस प्रकार का अमीश जी भारतीय जनता पार्टी ने पूरा प्रोपगंडा, चाहे मनीष सिसोदिया जी की बात हो, चाहे जैन साहब की बात हो, वीडियो के माध्यम से गंदा प्रचार और किस प्रकार से दुष्प्रचार करने का काम किया। दिल्ली के लोगों ने, दिल्ली की जनता ने उसका जवाब दिया, उसका जवाब देने का काम किया। और उसके साथ साथ भारतीय, आज मुझे कहते हुए खुशी हो रही है कि दुनिया की सबसे बड़ी पार्टी का दावा करने वाली भारतीय जनता पार्टी, अमित जी मैं अपनी बात पूरी कर लूं, मेरा आ,
लेकिन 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 मुझे जी, जी लेकिन मुझे एक काउंटर पॉइंट है। सत्येंद्र सत्येंद्र जैन और मनीष सिसोदिया के इलाके में आम आदमी पार्टी की हार हुई है और ठीक ठाक हार हुई है।
मैं जवाब दे रहा हूं उस पर, मैं जवाब दे रहा हूं। दुनिया की सबसे बड़ी पार्टी का होने का दावा करने वाली भारतीय जनता पार्टी को आज सबसे छोटी पार्टी आम आदमी पार्टी ने delhi MCD से विदा कर दिया। और मोदी जी का चेहरा, जिसकी बड़ी बड़ी फोटो लेके भारतीय जनता पार्टी के लोग दिल्ली की गलियों में घुमा करते थे कि ये चुनाव पार्षद का चुनाव नहीं है, ये चुनाव मोदी जी का चुनाव है। तो मुझे कहते हुए खुशी हो रही है कि आज दिल्ली की जनता ने मोदी जी को नकार दिया और arvind kejriwal जी को अपना प्यार और अपना आशीर्वाद देने का काम किया।
ओके,
दूसरी बात आपने कही कि जैन साहब के यहां हार हुई है, उन मनीष जी के यहां हार हुई है या किसी के यहां हार हुई है। मैं कहता हूं कि दिल्ली के लोगों ने मैंडेट आम आदमी पार्टी को दिया है। यह चुनाव किसी विधानसभा का चुनाव नहीं था, किसी मंत्री के पार्षद जीतने का चुनाव नहीं था, यह चुनाव दिल्ली की जनता में मेयर बनाने का चुनाव था।
ठीक है, ठीक है, लेकिन आपने आपने बोला कि जो दुष्प्रचार, आपने बोला जो BJP ने दुष्प्रचार किया, अगर वो दुष्प्रचार था तो जनता ने उसको, अगर आपकी राय में तो जनता ने उसको स्वीकार कर लिया। मनीष सिसोदिया और सत्येंद्र जैन दोनों अपने इलाके में, मेपा जो उनकी रिपोर्ट कार्ड है, आ, चार वार्ड है पटपड़गंज में आते हैं जो मनीष सिसोदिया का एरिया, उसमें तीन BJP जीती है, आम आदमी पार्टी को एक मिला है। आ, आपके अपने वार्ड के अंदर आप, आप जो जिसमें तीन वार्ड आते हैं वहां पर आपको सफलता मिली है, दो आम आदमी पार्टी को और एक भारतीय जनता पार्टी को मिला है। सत्येंद्र जैन के तीनों वार्डों के अंदर भारतीय जनता पार्टी अपना चुनाव जीत गई है और आम आदमी पार्टी को शून्य मिला है। तो ये आ, आ, कैलाश गहलोत जिन पर डीटीसी बस घोटाले का आरोप है, उनके तीनों वार्ड के अंदर भारतीय जनता पार्टी, चार वार्ड में से तीन में भारतीय जनता पार्टी, एक में अन्य आ गई है, आम आदमी पार्टी का खाता नहीं खुल पाया है। चलिए, आपने बोला कि महत्वपूर्ण नहीं है कौन जीत रहा है कौन हार रहा है, लेकिन महत्वपूर्ण है कि आपने निपटा दिया है MCD में भारतीय जनता पार्टी को।
गौरव भाटिया, आप परेशान हैं, हताश है, या फिर आपको लगता है कि जो रिजल्ट आपको एक्सपेक्टेड था उससे बेटर रिजल्ट आया है?
देखिए अमीश जी, भारतीय जनता पार्टी हताश, निराश, परेशान ये होती नहीं है, क्योंकि लोकतंत्र की जीत हुई है। बड़ी विनम्रता से जनता का जो जनादेश आया है उसे स्वीकारते हुए arvind kejriwal जी और आपके जितने लीडर हैं उन सबको हम बधाई देते हैं। लेकिन एक फर्क देखा आपने, हमने तो जनादेश स्वीकारा, यहां पे आपके प्रवक्ता का अहंकार कैसे दिखाई दिया? उन्होंने कहा 15 साल से जो कुशासन था भाजपा का, मैं ये पूछना चाहता हूं, 3 बार जनता ने ही तो भारतीय जनता पार्टी को जितवाया, तो वो जनता जब भाजपा को जितवाती है तो वो कुशासन को जितवाती है। लेकिन अगर वो आम आदमी पार्टी, जिसको हम आप नहीं पाप कहते हैं, कट्टर बेईमान पार्टी कहते हैं, उसको जितवाती है तो ये बल्ले बल्ले है, ये अच्छा है, पहली बात। दूसरी बात, भारतीय जनता पार्टी का वोट परसेंटेज 3% बढ़ा है। सारे सर्वे, आपके चैनल का भी सर्वे जो आप पोल ऑफ पोल दिखा रहे थे, हमें कोई भी 104 सीटें नहीं दे रहा था।
नहीं दे रहा था कोई भी एग्जिट पोल।
बिल्कुल समीक्षा होगी, आत्मचिंतन करेंगे, लेकिन उसके बावजूद ये कहना गलत नहीं होगा जो हमारा जनाधार है वो अभी बना हुआ है, बल्कि बड़ा है। खिसका किसका है? जमीन उसकी खिसकी है जिसकी पिछले चुनाव में करीब 9% वोट घटे और दोबारा 9% घटे कांग्रेस पार्टी की।
लेकिन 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 आपकी लेकिन BJP की हार तो हुई है एक कड़े मुकाबले में BJP की।
कांग्रेस पार्टी का जो वोट है,
इसको हम ये नहीं कह सकते कि it's the landslide victory for Aam Aadmi Party, लेकिन एक कड़े मुकाबले में BJP हारी तो है। आपके बड़े नेताओं की मैं रिपोर्ट कार्ड देखूं तो मीनाक्षी लेखी, मैं एक, एक सुनना, गौरव, गौरव भाटिया सुनना पड़ेगा।
हाँ मैं कुछ सुनवा लूं।
मीनाक्षी लेखी के इलाके के अंदर मैं आपको रिपोर्ट कार्ड देता हूं आपके बड़े नेताओं के इलाकों की। मीनाक्षी लेखी के इलाके में 25 में से 5 BJP, 22 आम, आ, आ, आम आदमी पार्टी, माफ करिए 21 आम आदमी पार्टी के करीब की सीटें आई हैं। बढ़ता हूं मैं आगे, इसके अलावा हंसराज हंस 15 BJP, 26 आप, 43 के अंदर। इसके, इसके अलावा, इसके अलावा adarsh gupta के इलाके में आप लोग निपट गए हैं जो कि BJP के आ, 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 स्टेट प्रेसिडेंट है। और कुल मिलाकर ये जो सीटें आ रही हैं, जो मेरा आकलन है, अगर, अगर भारतीय जनता पार्टी आ, घर झुग्गी हर मकान नहीं कहती तो ये नतीजा कुछ और होता। अगर यहां सुनील बंसल ना होते तो ये नतीजा कुछ और खराब होता भारतीय जनता पार्टी के लिए। आपकी, आपकी राज्य इकाई ने आपको let down किया है। As simple as that, Gaurav Bhatia, you have to agree to it.
देखिए अमीश जी, जब आप चुनाव हारते हैं तो आपको जनादेश को स्वीकारना होता है, जो जीता वही सिकंदर। लेकिन जो अपनी विचारधारा से समझौता ना करे वो भविष्य का सिकंदर होता है और भारतीय जनता पार्टी वही बनेगी। आपने रिपोर्ट कार्ड की बात करी, मैं भी एक रिपोर्ट कार्ड आपके सामने पेश करता हूं।
जी जी जी।
गौतम गंभीर जी उनके संसदीय क्षेत्र में हमने अच्छा प्रदर्शन किया है, हर्षवर्धन जी के यहाँ अच्छा प्रदर्शन किया है, मनोज तिवारी जी के संसदीय क्षेत्र में अच्छा प्रदर्शन किया है।
जी। बिल्कुल गौतम गंभीर क्या अच्छा प्रदर्शन है।
लेकिन सुनिए, लेकिन सुनिए, arvind kejriwal से बड़ा नेता तो आप में कोई नहीं है। अब ये सुनिए
के चुनाव में BJP की 250 में से 20 से कम सीट आएंगी।
क्या कह रहे हैं, MCD के चुनाव में BJP की,
सुना मैंने, ये सुना, वो लिख के दिया था उन्होंने।
हाँ मैं फिर से मैं बता देता हूं, arvind kejriwal ने कहा है कि एमसी, हाँ हाँ हाँ, तो MCD के चुनाव में 20 से कम सीटें आएंगी।
नहीं सुन लिया, सुन लिया गौरव भाटिया, आपको सुबह से चल रहा है ये।
अगर 20 से कम सीटें आनी थी और 104 आई तो गुजरात में जो कल सेमीफाइनल है, गुजरात और हिमाचल का भी रिजल्ट आएगा। अमीश जी 92 बताई हैं, लोग कह रहे कहीं ऐसा ना हो दो ही सीटें आए आम आदमी पार्टी की वहां पे। हिमाचल में तो सुपड़ा साफ है। अब मैं एक रिपोर्ट कार्ड आपको और देता हूं। आपने बात करी सत्येंद्र जैन की, 3 क्षेत्र आते हैं उनकी विधायक सीट पे, तीनों हार गए।
मैंने वार्ड, तीन वार्ड आते हैं।
कैलाश गहलोत 4 में से 3 सीटें हार गए, गोपाल राय 4 में 3 हार गए, अमानतुल्लाह खान 5 में 4 हार गए और मनीष सिसोदिया 4 में 3 हार गए।
जी जी
क्या भ्रष्टाचार का मुद्दा जो हमने उठाया था उस पर जनता ने मोहर नहीं लगाई?
ठीक है, जवाब, जवाब का कुलदीप, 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 आप तो लिख के दे रहे थे
6 मंत्री हैं arvind kejriwal के, 4 जो है सीटें नहीं जीत पाए।
देखिए अमीश जी,
20 आएंगी भारतीय जनता पार्टी की, लेकिन BJP तो 104 ले आई। आप तो कह रहे थे 200 आएंगी।
अमीश जी, अमीश जी, अमीश जी, अच्छा हुआ, पहले तो मैं ए, अच्छा हुआ कि गौरव जी ने लोकतंत्र का सम्मान करने की बात करी, डेमोक्रेसी का सम्मान करने की बात करी, वरना मुझे लगा कहीं ऑपरेशन लोटस, लोटस का सम्मान ना करें।
क्विक रिप्लाई।
अच्छा हुआ ना लोकतंत्र के सम्मान की बात करी, डेमोक्रेसी में लोकतंत्र के सम्मान की बात करनी चाहिए और उसी पे कायम रहे तो अच्छा है, ऑपरेशन लोटस पे ना जाए तो ज्यादा बेहतर होगा।
अच्छा, आपके मन में डर है कहीं ऑपरेशन लोटस ना हो जाए, आपके मन में डर है कहीं कहीं कुछ खेल ना हो जाए।
पहली बात ये। दूसरी बात आपने कहा आदेश, देखिए नहीं, नहीं, क्योंकि भारतीय जनता पार्टी, भारतीय जनता पार्टी लोकतंत्र का सम्मान नहीं करती है, भारतीय जनता पार्टी तो ऑपरेशन लोटस का सम्मान करती है।
अपने पार्षदों पे तो भरोसा होना चाहिए, अभी तो चुन के आए हैं।
इनकी ये चा-, चाल चरित्र है। दूसरी बात ये आपने, आपने दूसरी, दूसरी बात ये, दूसरी बात आपने कहा आदेश गुप्ता जी, दूसरी आदेश गुप्ता जी कितनी सीटें आई, मीनाक्षी लेखी जी की कितनी सीटें आई, लेकिन ये चुनाव मीनाक्षी लेखी जी के चेहरे पे नहीं लड़ा भारतीय जनता पार्टी ने, ना आदेश गुप्ता जी के चेहरे पे लड़ा, ना हंसराज हंस के चेहरे पे लड़ा।
नहीं, ऑपरेशन तो भ्रष्टाचार का हो गया ना, मैंने गिनवाया अभी।
ये चुनाव तो लड़ा था मोदी जी के चेहरे पे, मोदी जी की फोटो लड़ा के लगा के लड़ा था। और ये चुनाव arvind kejriwal वर्सेस मोदी था। और ये, अ, गौरव भाटिया जी को हार स्वीकार करनी चाहिए कि
ठीक है, गुजरात का चुनाव क्या है? ठीक है, आपका
मैं उत्तर
दिल्ली की
अच्छा पॉइंट है ये।
देना चाहता हूं, मुझे समय
जनता ने नरेंद्र
जी
दे दीजिए,
मोदी जी को
जी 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 जी,
इंपॉर्टेंट है।
नकार दिया, दिल्ली के लोगों ने नरेंद्र मोदी जी को नकार दिया, एक छोटी सी पार्टी ने विश्व की सबसे बड़ी पार्टी को हरा दिया।
गौरव भाटिया जवाब, गौरव भाटिया जवाब, गौरव भाटिया जवाब। वो कह रहे हैं कि मोदी जी को नकारा है, अरविंद जी को चुना है। जी एक सेकंड जवाब सुन लेते हैं।
आज
कल गुजरात और हिमाचल, संभल के बोलिए, कल गुजरात और हिमाचल के नतीजे भी हैं, इसलिए मैं बोल रहा हूं, जल्दबाजी ना करिए।
सुनिए, ठीक,
ओके गौरव भाटिया जी 40 सेकंड्स।
देखिए इनका, इनका जो तर्क है, इन्होंने कहा कि नरेंद्र मोदी जी के चेहरे पे हमने MCD का चुनाव लड़ा। नरेंद्र मोदी जी पूरे विश्व में सर्वोच्च नेता हैं, हमें बड़ा गर्व है। उन्होंने यहाँ MCD के चुनाव में प्रचार तो नहीं किया था, लेकिन अगर इसी तर्क को आगे बढ़ाएं, जैसा आप कह रहे हैं अमित जी, कल गुजरात के, हिमाचल प्रदेश के चुनाव के परिणाम आएंगे। arvind kejriwal तो वहां प्रचार करने गए थे, वो अपने आप को भगवान कृष्ण का अवतार बता रहे थे। ये बात अलग है, भ्रष्टाचार कंस वाला करते हैं। तो कल जब रिजल्ट आएंगे तो मैं भी पूछूंगा arvind kejriwal से, इसका मतलब गुजरात और हिमाचल की जनता, जो कि विधानसभा का चुनाव बड़ा चुनाव माना जाएगा MCD से, उसने नकार दिया है कट्टर बेईमान arvind kejriwal को।
ये है चुनाव, बड़ा चुनाव है। ठीक है, मैं, मैं, अ, कुलदीप कुमार आपका 30 सेकंड में जवाब और उसके बाद मैं अपने दोनों एक्सपर्ट्स के पास जा रहा हूं क्विकली।
देखिए, आम आदमी पार्टी arvind kejriwal कट्टर ईमानदार, ईमानदार हैं और ये देश, ये दिल्ली ने साबित कर दिया कि कट्टर बेईमान भारतीय जनता पार्टी है। और इन लोगों ने जिस तरह का प्रोपगंडा दिल्ली में चलाया था, झूठ चलाया था, जिस सीबीआई की चार्जशीट में मनीष जी का नाम तक नहीं था, जो झूठ इन्होंने परोसने का काम किया, दिल्ली की जनता ने इनके उस झूठ पे झाड़ू चलाने का काम किया, झाड़ू मारने का काम किया, दिल्ली की जनता ने सबक सिखाने का काम किया।
जी जी जी
मैं तो कहता हूं गौरव भाटिया अब भी माफी मांगे कि इन्होंने झूठा प्रचार दिल्ली के अंदर किया था, शराब को लेके किया हो, जैन साहब के वीडियो को लेके किया हो, इनको माफी मांगनी चाहिए दिल्ली की
अच्छा, मैं एक सवाल पूछूं, बड़ा प्रासंगिक है।
गौरव, गौरव, गौरव पूछ लीजिए आप अब
जनता से। दिल्ली के लोगों ने इतना बड़ा मैंडेट आम आदमी पार्टी को दिया है और इनको
नहीं, एक, एक सवाल है मेरा, बड़ा जरूरी
किसको शर्म आनी चाहिए?
डेमोक्रेसी का सम्मान करना चाहिए और कहना चाहिए कि जो भी झूठ
है, बहुत जरूरी है अमीश जी।
जी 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 Gaurav Bhatia, Gaurav Bhatia make your point, Gaurav Bhatia make your point.
इन्होंने परोसा था उसके लिए गौरव भाटिया माफी मांग के जाए आपके चैनल पे।
चिल्लाइए मत, शांत शांत, blood pressure बढ़ जाएगा।
Gaurav ji, Gaurav ji
हाँ सुनिए, देखिए मेरा पहला सवाल जो था कि 20 से कम सीटें रह जाएंगी।
वो कह रहे हैं आपको शर्म आनी चाहिए और माफी मांगनी चाहिए। आपने भी दिल्ली में काफी प्रेस कॉन्फ्रेंस करी थी, तो माफी मांगने के मूड में है गौरव भाटिया?
हाँ, 20 से कम सीटें, आ, मैं बताता हूं, 20 से कम सीटें आएंगी, 104 आई, पता नहीं कौन सा गणित ये करते हैं। लेकिन मेरा एक और सवाल है, आपको याद है अमीश जी, arvind kejriwal रो रो के बार बार कहते थे मनीष सिसोदिया अरेस्ट हो जाएंगे क्योंकि जांच एजेंसियों का दुरुपयोग होता है, लेकिन अरेस्ट तो वो हुए नहीं,
बहुत शौक है आपको बीच से कमाने का गौरव जी।
जी
चुनाव के परिणाम आ गए, तो इसका मतलब जांच एजेंसियों का दुरुपयोग नहीं होता। अब माफी मांगेंगे arvind kejriwal?
आप इनसे माफी की मांग कर रहे हैं, वो arvind kejriwal से माफी की मांग कर रहे हैं, वो 20 सीटें लिखकर दे रहे थे। क्या आपको लगता नहीं आप थोड़ा ज्यादा अंडर एस्टिमेट करके भारतीय जनता पार्टी को कि भारतीय
देखिए,
नहीं, और ये जांच एजेंसियों वाला मुद्दा भी उठाया मैंने।
जनता पार्टी 20 में निपट जाएगी? कांग्रेस के लिए लिख देते तो ठीक भी होता।
देखिए मैं अंडर एस्टिमेट नहीं कर रहा हूं अमीश जी, अमीश जी मैं अंडर एस्टिमेट नहीं कर रहा हूं, दिल्ली की जनता, जनता अंडर एस्टिमेट कर रही है।
जी
इन्होंने चुनाव टाल लिए, इन्होंने डिलिमिटेशन करा दिया, इन्होंने सब कुछ करा लिया अपने मन मुताबिक, उसके बाद भी दिल्ली की जनता ने इनको नकार दिया। और arvind kejriwal दिल्ली के बेटे, दिल्ली के भाई arvind kejriwal जी के कामों पर मोहर लगाई, उन पर मोहर लगाई और उनको आगे बढ़ाने का काम किया, उनको मैंडेट देने का काम किया।
कल, कल का इंतजार करिए, कल सेमीफाइनल है, लोकसभा फाइनल होता है, कल सेमीफाइनल है अमीश जी, कल इनको पकड़ के लाइएगा।
दिल्ली के अंदर तो भारतीय जनता पार्टी को समझ जाना चाहिए कि दिल्ली वाले झूठ की राजनीति में वोट नहीं करते हैं, दिल्ली वाले झूठ की, फरेब की राजनीति को कभी बढ़ावा नहीं देते हैं।
कल सेमीफाइनल है, ओके। क्या जनादेश का संदेश है?
दिल्ली वाले हमेशा ईमानदार, कट्टर।
संजय कुमार, संजय कुमार, ठीक है, कौन कट, कौन कट्टर टक्कर में है और कौन कट्टर ईमानदार है, ये तो आ, सब चीजें तय होगी। लेकिन आ, इस जनादेश का अगर एक लाइन में पूछा जाए तो संदेश क्या है? संजय जी।
देखिए, दिल्ली, मुझे लगता है कि स्पष्ट जनादेश अगर इसको समझने की हम कोशिश करें तो जनता इस बात को तय कर रही है कि भाई दिल्ली के को चल, दिल्ली जैसे राज्य को या कहें एक बड़ा शहर है, इसको चलाने के लिए कौन सी पार्टी उन्हें लगता है बेहतर है। इसी वजह से जिस पार्टी की MCD में वर्चस्व था पंद्रह साल से, उसको हटाकर उन्होंने आम आदमी पार्टी को चुना। और जैसा हमें गुजरात के नज़रिए से देखना पड़ेगा, क्योंकि कल गुजरात के नतीजे कुछ अलग आएंगे, तो संदेश, अगर एक संदेश समझने की कोशिश करें तो दोनों हमें साथ साथ देख, रख के देखना पड़ेगा। दिल्ली के लिए लोगों को लगता है, दिल्ली की जनता को, कि आम आदमी पार्टी बेहतर है।
जी, रामकृपाल जी, आपकी राय के अंदर आ, अगर हम हेडलाइन खोजने की कोशिश करें तो बड़ी हेडलाइन क्या है, और क्या जिस तरह से बोला जा रहा है कि अब arvind kejriwal बनाम मोदी होने जा रहा है, what is your take?
मैं एक लाइन में कहूंगा, आप पार्टी का राष्ट्रीय पार्टी बनने का लक्ष्य पूरा हो रहा है, लेकिन राष्ट्रीय विकल्प बनने के रूप में जनता ने उनको नकारा है। ये मॉडल दिल्ली के बाहर नहीं चलता। ये दिल्ली में भी इसका बहुत स्पष्ट रूप से देख लिया। पंद्रह साल के बाद भी जो पार्टी दो परसेंट वोट ज़्यादा पा रही है, सबसे बड़ी वो अगर बीजे अगर आप पार्टी को किसी का शुक्रगुजार होना चाहिए तो कांग्रेस का होना चाहिए। एक राष्ट्रीय पार्टी जिसने सबसे लंबे समय तक क्या किया, पिछली बार 21 परसेंट इक्कीस परसेंट के करीब वोट उसका था, इकतीस सीटें थी। आप ये बताइए, जिस पार्टी के खिलाफ कोई एंटी इनकम्बेंसी नहीं, कुछ भी नहीं था, वो पार्टी ने ये मान लिया है कि हम जीरो हो जाएं लेकिन कोई BJP को हरा दे। ऐसे जैसे बंगाल में जीरो हो गए थे लेकिन कांग्रेस मिठाई बांट रही थी, इसलिए कि ममता बनर्जी ने BJP को हरा दिया।
तो आज आपको आज आपको लग रहा है आज आज आपको लग रहा है आज भी कांग्रेस मिठाई बांट रही है?
मेरा ये कहना है, नहीं नहीं नहीं, मेरा देखिए, जब बिल्कुल इस दिल्ली में जरा सी भी कोशिश नहीं की, जिस दिल्ली को शीला दीक्षित ने इतना बदला, मैं ये नहीं मानता हूं कि 21 परसेंट जो है वो आकर के 9 परसेंट या 10 परसेंट में सिमट जाता। कांग्रेस ने बिल्कुल मैदान खाली कर दिया था BJP के लिए। और BJP के लिए संदेश यह है कि मैंने बहुत पहले 2014 में भी आपकी शो में भी कहा था, नहीं नहीं, मैं मैं वही कर देखिए देखिए एक बात बताऊं, राइट वर्सेस रेस्ट, मैंने कहा था आपको, ये देश में एक बात जान लीजिए, रेस्ट चाहे एक सिंबॉलिक रूप से एक पार्टी हो जिसमें सारा वोट जा रहा हो, या अगर राइट वर्सेस रेस्ट सीधा होता है तो BJP के लिए मुश्किलें होती हैं।
नहीं, कांग्रेस का तो कोई, कांग्रेस का एक समय शीला दीक्षित, जयप्रकाश अग्रवाल, ये सब नेता दिखते थे कांग्रेस के। जी।
आप ये देखिए, आजमगढ़ में 2019 में जितना वोट BJP पाके हार गई थी उससे कम वोट पा करके बाई इलेक्शन में BJP जीती है, क्योंकि फाइट वाज ट्रायंगुलर।
ट्रायंगुलर, ये इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट पॉइंट है।
और यहां पे जो है, मैं इसलिए कह रहा हूं कांग्रेस ने कांग्रेस ने आपको जिताया है।
जी जी जी, मैं कांग्रेस कांग्रेस के ऊपर आऊंगा, कांग्रेस पे विश्लेषण जो है वो थोड़ा बड़ा होगा, लेकिन आ, मुदित जी हमारे साथ लगातार बने हुए हैं। मुदित जी, आ, कांग्रेस सेलिब्रेशन के मूड में है, मैं चिंतन के मूड में नहीं बोलूंगा क्योंकि अब लगातार कई इलेक्शन हो गए, कांग्रेस का हाल दिल्ली में वही हो गया है जो कांग्रेस का यूपी में हाल है, जो कांग्रेस का बंगाल में हाल है। क्या आपको लगता है आपको सेलिब्रेट इसलिए कर रहे हैं BJP MCD से बाहर हो गई है, ये सेलिब्रेटिंग because of that?
देखिए, सबसे पहले मैं ये चीज़ बोलूँगा कि हम इलेक्शन हारे हैं, हमें ये हार जो जनता, देखिए जनता जनार्दन होती है, हम ये हारे, हमें ये हार स्वीकार है और जो पार्टी जीती है हम उनको बधाई देते हैं। देखिए, एक चीज़ आप समझ लीजिए, मैं तो एक चीज़ चाहता हूँ केजरीवाल जी से, ये आरोप की राजनीति छोड़ दें, ये प्रोपेगेंडा की राजनीति छोड़ दें, आप वाकई में दिल्ली को आप लंदन और पेरिस बनाएं जो वो आठ साल से बना नहीं पाए हैं। तो देखिए, इलेक्शन क्यों जीता जाता है, अलग अलग वजह होती है। कांग्रेस की अपनी कमजोरियां रही हैं, ऑर्गेनाइजेशनल कमजोरियां रही हैं, जिसको हम सुदृढ़ करने की पिछले ढाई साल से कोशिश कर रहे हैं। अगर आपको याद होगा 2020 के जो असेंबली चुनाव हुए थे।
लेकिन लेकिन रिजल्ट देखिए आप क्या आया है मुकाबले में नंबर किसके पास है फ्लोर पर, मनोनीत पार्षद किस तरह से मतदान करते हैं। उदाहरण के लिए चंडीगढ़ में भारतीय जनता पार्टी का मेयर है, यह amit malviya ट्वीट कर रहे हैं कुछ घंटे पहले, लेकिन इसी बीच खबर आ रही है कि सातों सांसद वोट करने के लिए जा रहे हैं। यह बड़ी ब्रेकिंग स्टोरी इस समय आ रही है और 12 पार्षदों को बीजे बारह पार्षदों को लेफ्टिनेंट गवर्नर एलजी मनोनीत करेंगे, यानी पेट फंस सकता है अगर हम कहें तो मेयर के लिहाज से। Your take Ramkripal Singh, Chandigarh में एग्जैक्ट सिटी थी, आ, आ, आम आदमी पार्टी के पार्षद ज्यादा थे, लेकिन सांसद भारतीय जनता पार्टी की थी किरण खेर। उसके अलावा what is your take?
देखिए, मैं मेरा ऐसा अपना सुझाव है कि BJP एक बड़े लक्ष्य के लिए जा रही है, कहीं इस तरह के किसी चीज में फिर उसकी इमेज ऐसी ना हो जाए, उसे दिल्ली के मैंडेट का पूरा सम्मान मिलना चाहिए।
जी,
और अगर नियम से कोई चीज होती है तो ठीक है, वरना मैं ये कह रहा हूं नहीं, मैं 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 सिर्फ ये कह रहा हूं कि कहीं परसेप्शन जो होता है बड़ा खतरनाक होता है।
पर यह सब नियम के तहत ही है। परसेप्शन, ये इंपॉर्टेंट बात आप बोल रहे हैं, परसेप्शन की आप बात कर रहे हैं।
सीधी बात है कि BJP को मैंडेट का सम्मान करना चाहिए, आगे बढ़ना चाहिए।
जी जी जी,
दिल्ली म्यूनिसिपल कॉरपोरेशन में क्यों ये पराजय से राष्ट्रीय राजनीति पर कोई फर्क नहीं पड़ने जा रहा है, इस बात पर BJP को विश्वास होना चाहिए।
बिल्कुल ओके। कुलदीप कुमार इस पर कुछ ऐड करना चाहते हैं? Kuldeep ji 30 second, then Mudit Agarwal.
देखिए अमीश भाई, ये किसको एलजी,
Congress से दिल्ली की जनता ने जरूर नकार दिया, लेकिन हम नकारेंगे नहीं, हम उनके पास जाएंगे। बोलिए आप कुलदीप जी।
अमीश भाई, अमीश भाई, अब ये सांसद वोट करें या कोई नॉमिनेट पार्षद वोट करें, लेकिन दिल्ली की जनता ने तो मैंडेट आम आदमी पार्टी को दिया है। दिल्ली के लोगों ने बहुमत आम आदमी पार्टी को दिया और दिल्ली के लोग अरविंद केजरीवाल से प्यार करते हैं। और भारतीय जनता पार्टी की ये हालत आज जो हुई है ना, वो इसी वजह से हुई है क्योंकि इन्होंने दिल्ली के कामों को रोकने का प्रयास किया है और दिल्ली की जनता को ये चाहिए था कि उनके काम हो।
ठीक है, कामों को रोकने का प्रयास किया है, ठीक है, ओके ओके। मैं कांग्रेस कांग्रेस पे आता हूं, कांग्रेस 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 पे आता हूं।
इन्होंने हमेशा कामों को रोकने का प्रयास किया।
आपने अपने वक्तव्य को रख लिया, मैंने आपको 20 सेकंड ही दिए थे। आ, फिर मैं मुदित अग्रवाल जी, आप अपनी बात को एक सवा मिनट में रख लीजिए। मेरा सीधा पॉइंट है, जो कांग्रेस का अब हश्र हुआ है, इसकी आपको उम्मीद थी या आपको उम्मीद थी कि बेहतर करेंगे आप लोग?
देखिए, सबसे पहले मैं आप पार्टी को बधाई देना चाहता हूं कि वो दिल्ली के MCD का इलेक्शन जीते हैं और दूसरा, जनता जनार्दन होती है, अपनी हार स्वीकार करता हूं। हमें उम्मीद थी हम इससे बेटर करेंगे। 2020 में हमें 4% वोट मिला था, वो बढ़ के अब 8% बढ़ के 12 हुआ है, लेकिन हमें इससे ज़्यादा की उम्मीद थी। BJP का वोट प्रतिशत उतना ही रहा है, लेकिन केजरीवाल जी का वोट प्रतिशत 11% गिरा है। तो ये एक, ये एक चीज़ है जो आगे होने वाली है, क्योंकि लोग कहीं ना कहीं केजरीवाल जी से भी निराश हैं, क्योंकि देखिए ये सब जानते हैं दिल्ली की दशा पिछले 8 साल में सुधरी नहीं है, खराब हुई है। आप भी दिल्ली वासी हैं। एक चीज़ मैं ज़रूर गुजारिश करूंगा आप केजरीवाल जी से कि वो किसी तरह दिल्ली को अब लंदन और पेरिस बना दें, जो ये वायदा हर साल करते रहे कर नहीं पाए। अब कोई बहाने की राजनीति ना करें, गाली गलौज की राजनीति ना करें, विज्ञापन और प्रोपेगेंडा की राजनीति ना करें, दिल्ली की जनता की वाकई में सेवा करें और दिल्ली को जो प्रगति का पथ है उस पर अग्रसर करें, जिसको कांग्रेस ने की थी। देखिए, हमने जनता को ये पॉजिटिव चीज़ बताई कि हमारा आगे मैनिफेस्टो क्या है और कैसे हमने विकास किया था। कहीं ना कहीं जनता ने हमें नकार दिया, ये सच्चाई है। हमें आत्मंथन करके उस पर आगे बढ़ना है। 8% वोट बढ़ा है, मुझे उम्मीद थी इससे काफी ज्यादा बढ़ेगा, पहली चीज। दूसरी एक चीज बहुत जरूरी है, देखिए BJP आप पार्टी को कहती है उन्होंने काम नहीं किया, उनको भी वोट मिलता है, और आप पार्टी BJP के बारे में सही कहती है कि उन्होंने कोई काम नहीं किया, लेकिन उस पर भी वोट मिलता है।
जी मुदित जी,
तो हमें कहीं ना कहीं आज ये भी देखना पड़ेगा हिंदुस्तान में, क्या वोट मिलना और डेवलपमेंट में क्या समन्वय क्यों नहीं बन पा रहा। देखिए, अगर डेवलपमेंट होती है तो वोट पड़े, डेवलपमेंट नहीं होती तब भी वोट पड़ता है। ये भी आज एक हिंदुस्तान की सच्चाई है। इसको हमें शायद विशेषज्ञ यहाँ बैठे हैं, अगर इस पर थोड़ी टिप्पणी करें तो शायद समझ में आएगी वो चीज।
लेकिन आपके तो नेताओं ने देखिए मुदित जी, आप आपने लगभग दो मिनट बोला, आपने दो, आपके नेताओं ने तो मेहनत ही नहीं करी दिल्ली के अंदर। राहुल जी तो भारत जोड़ो यात्रा में थे। आ, आपका कोई बड़ा आपका कोई बड़ा नेता प्रचार करने के लिए नहीं उतरा दिल्ली के अंदर।
किसने कहा? देखिए मैं बताता हूं, सुन लीजिए, मैं बताता हूं,
दिल्ली की तो स्क्रीनिंग कमेटी स्क्रीनिंग कमेटी का अध्यक्ष आपने सात दिन पहले मनोनीत करा।
मैं बता देता हूं। देखिए दिल्ली के अंदर, जी
तो उम्मीद और संभावनाओं तो तब होती है जब मेहनत होती है। भारतीय जनता पार्टी का राष्ट्रीय अध्यक्ष मेहनत तो कर रहा था, जगत प्रकाश नड्डा मेहनत तो कर रहे थे, गौरव भाटिया भी प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रहे थे, BJP के सांसद विधायक जो थे वो मेहनत तो कर रहे थे, आपके यहां मेहनत ही नहीं कोई कर रहा था।
मैं बताता हूं, बिल्कुल मैं एक चीज आपको बता देता हूं जी, मैं आपको बता मैं आपको बता देता हूं, हाँ जी,
ये एक सवाल उठेगा आपके ऊपर।
जवाब दीजिए इस बात का, then गौरव भाटिया।
देखिए देखिए मैं बता देता हूँ, अजय माकन जी ने मीटिंग की, जयप्रकाश अग्रवाल जी ने दिल्ली में कम से कम 50 से ऊपर मीटिंग की, लवली जी ने मीटिंग की, दिल्ली के हम सारे वाइस प्रेसिडेंट हैं सबने मीटिंग्स की, कम से कम 50 मीटिंग में तो मैं खुद गया। तो ये कहना कि दिल्ली की जो लीडरशिप थी सारी ज़मीन पे उतरी हुई थी, ये सच्चाई। हमारे स्टार प्रचारक भी आए बाहर से, उन्होंने भी की। तो ये कहना कि नहीं की, ये बिल्कुल गलत बात है।
ठीक है, लेकिन मेहनत,
यही दिखाता है। देखिए जैसे मैंने कहा, बिल्कुल हमें वो रिजल्ट नहीं आया जो हम चाहते थे, देखिए मेहनत में कहीं कहीं कमी नहीं थी, लेकिन अभी हमें आगे और मेहनत करने की जरूरत है, ये मैं कहना चाहता हूँ।
ठीक है, ठीक है, गौरव भाटिया, गौरव, गौरव, गौरव भाटिया, गौरव, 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 गौरव भाटिया, गौ-, गौरव भाटिया, आम आदमी पार्टी जैसे ही जीती है वैसे संजय सिंह ने एक बयान दिया संसद के बाहर, उन्होंने बोला कि अब 2024 की तैयारी हम करने जा रहे हैं।
देखिए अमीर जी, इतनी क्या जल्दी है, कल का इंतजार तो कर लीजिए। बानवे सीटें बता रहे थे, दो सीटें आए तो बड़ी बात होगी। हिमाचल प्रदेश में तो आप बताइए क्या करतब ले रहे थे, ऐसा लग रहा था कि पॉलिटिकल जिम्नास्ट आ गया हो, वहां से गायब हो गए। हिमाचल में तो मैं खुद वहां पे था, देखा कि आम आदमी पार्टी का झाड़ू ऐसा लगता है इनके दफ्तर में चल रहा था। तो कल का इंतजार करते हैं, फिर जब आगे बात होगी तो करी जाएगी। दूसरी बात कांग्रेस पार्टी की भी कर लेते हैं। एक सौ अट्ठासी ऐसी कॉन्स्टिट्यूएंसी है जहां जमानत जब्त हुई।
कांग्रेस पार्टी की आप क्या बात करें, उनको तो बेचारों को सीट ही नहीं आई गौरव।
<laughs> अच्छा ठीक है, चलिए अमीर जी आपका सम्मान रखना पड़ेगा। अगर आप कह रहे हैं कांग्रेस पार्टी के जख्मों पे हम बात ना करें तो हम नहीं करेंगे। ऐसा वैसे भी पॉलिटिकली इररेलेवेंट पार्टी है, चेयर लीडर पार्टी है।
नहीं आप बोलिए ना, ये ज्यादा वो मत कीजिए गौरव जी, थोड़ी जरा शालीनता से बात कीजिए।
जैसा अभी पश्चिम बंगाल का उदाहरण दिया, पश्चिम बंगाल में
आप, आपको भी पता आप एक समय दो सीटों पे थे, तो ये ना, ये पॉलिटिक्स में ये एटीट्यूड ठीक नहीं है गौरव जी, थोड़ी जरा सभ्यता और शालीनता रखें, शायद आपसे उम्मीद नहीं है मुझे।
शांत करा, शांत शांत करा लीजिए, ये अच्छा नहीं लगता है। क्यों शांत?
आप पहले समाजवादी पार्टी में थे ना, आप पहले, आप वो इंसान हैं जो समाजवादी पार्टी में थे,
मैंने कौन सी ऐसी बात कही सच्चाई? अच्छा सुनिए,
amish भाई मुझे भी मौका दीजिएगा अपनी बात रखने का।
आज ये हंस रहे हैं ऐसे, ये ठीक नहीं है, ये एरोगेंस दिखाता है आपकी, ध्यान रखिए।
ठीक।
समाजवादी पार्टी में थे ना आप, समाजवादी में थे वही हो ना आप, तो जरा तमीज से और शालीनता से बात कीजिए।
अच्छा अमीर जी, अमीर जी, मैं अपनी बात पूरी कर लूं?
हाँ, ये बदतमीजी मत कीजिए, शायद आपको अच्छी लगती है बदतमीजी, kindly do not misbehave, talk
ठीक है।
नहीं पर,
properly.
अमीर जी, अब मैं अपनी
पर
मैं आराम से बैठा
बात
उन्होंने तो
हूं, आराम से अपनी बात कीजिए।
पूरी कर लूं। मुझे लगता है कि तीर बहुत गहरा घुसा है।
एक डेमोक्रेसी में बात करने का तरीका होता है, आप काइंडली उस तरीके को अपनाइए
amish जी मुझे ये बात रखने का मौका दीजिएगा अपनी।
सुनिए, यहाँ प्रवचन लेने नहीं आए हैं, राहुल गांधी को जाके दीजिएगा।
और ये हंसने बसने का काम मत कीजिए। आपके ऊपर भी बहुत हंस सकता हूं। जब समाजवादी पार्टी आप छोड़ के गए थे तब मोदी जी के बारे में क्या कहते थे आप?
चेयर लीडर राहुल गांधी है, बदतमीजी मत करिए, शांत रहिए। जितनी राजनीतिक हैसियत है उतनी ही बात करा करिए,
आप क्या कहते थे मोदी जी के बारे में? तो जरा शालीनता से बात कीजिए,
मोदी, मोदी जी, मोदी जी, मोदी जी,
राजनीतिक हैसियत जितनी है उतनी ही बात करिए।
थोड़ी सभ्यता रखिए। आप एक अच्छे खानदान को बिलोंग करते हैं, ये गटर की राजनीति मत कीजिए, सॉरी, गटर की राजनीति
सुनिए, चलिए शांत करा लीजिए अमीर जी आप। मैं समझता हूं
नहीं
मत कीजिए सौरभ
बौखलाए हुए
नहीं, देखिए शब्दों की मर्यादा
जी।
कहीं राहुल गांधी इनके सामने पड़ गए तो उनके बाल ना नोच ले।
रखिए ना कोई
शांत कराइए,
नहीं तो मैं इनको कह रहा हूं, ये हंसे वसे ना, गटर की राजनीति मत कीजिए।
नहीं, पर नॉर्मल देखिए, एक ऑन अ लाइटर नोट बात हो
आप क्या
शांत कराइए इनको।
रही थी, उन्होंने, मुझे नहीं लगता गौरव भाटिया ने कोई अभद्रता करी है।
कहते थे मोदी जी के बारे में जब आप समाजवादी पार्टी में थे?
वो लाइटर नोट पे बात हो रही थी कि कांग्रेस के जख्म पे हम क्यों नमक छिड़के।
नहीं, हंसने बसने की क्या जरूरत है, कटाक्ष मत कीजिए, सॉरी।
नहीं, नहीं, कटाक्ष कर, देखिए राजनीति में कटाक्ष तंज होते हैं।
नहीं नहीं, उससे पहले हंस रहे थे, वो तरीका ठीक नहीं है, सभ्यता रखिए।
नहीं, क्यों नहीं करेंगे, ये हक भी ले लेंगे आप।
नहीं पर
आती नहीं, सीख, सीख के आइए सभ्यता, फिर सभ्यता सीख के आइए,
नहीं, आपके अध्यक्ष, सुनिए अब अमीर जी, अब इनको शांत कराइए पहले,
एक सेकंड, मोदी, मोदी आप अपनी टर्न पे
सभ्यता सीख
बहुत देर हो गई।
बोलिए।
के आइए, जाइए, चलिए
गौरव भाटिया, मुदित जी
राजनीतिक हैसियत है नहीं, आप फालतू
चलिए, सभ्यता सीख के
मुदित जी, राजनीति
बातें कर रहे हैं।
आइए,
में तंज कटाक्ष होते हैं, जिस दिन चुनावों के
सुनिए,
सभ्यता सीख के आइए गौरव जी, सभ्यता सीख के आइए।
नतीजे आते हैं उसके पहले भी उसके बाद भी।
हाँ सुनिए, अब
हाँ,
एक सेकंड, मेरा निवेदन है एक एक करके बात को रखा जाए, शब्दों और की गरिमा को मेंटेन करा जाए।
चुप रहिए। अच्छा चलिए, अपने आप को पता नहीं कहाँ का तीस मार्का समझते हैं।
गौरव जी
सुनिए, हाँ, हमने कटाक्ष कर दिया, इनके आग लग गई। और जब हमारे प्रधानमंत्री को रावण बुलाते हैं तो वो ठीक है। अमीश जी, सच्चाई अब बिल्कुल बोलनी पड़ेगी। क्या है राजनीतिक हैसियत? चीयर लीडर पार्टी है कांग्रेस पार्टी। 188 ऐसी कॉन्स्टिट्यूएंसी है जहां जमानत जब्त हुई है। जगदीश टाइटलर को स्टार कैंपेनर बनाया है। आपको लगता है सिख समाज, पंजाबी समाज, पूरा दिल्ली ये देख के आक्रोशित नहीं था? सुबह इनका दफ्तर नहीं खुला, कोई वहां पहुंचा नहीं, गलती हमारी है। इनके प्रदेश अध्यक्ष का नाम जो वोटर लिस्ट है उसमें नहीं था। अरे चादर तान के सोगे और कटाक्ष करेंगे तो तुम हमसे लड़ोगे, हमसे मत लड़ो, पार्टी को संभालो जो डूबता हुआ टाइटैनिक है, जो बच नहीं रहा है। और आपके मुद्दे क्या है? मैंने अभी एक सवाल पूछा, जगदीश टाइटलर स्टार कैंपेनर बनने लायक है क्या? अमीश जी आप बताइए।
ठीक है, मुदित मुदित कुछ कहना चाह रहे हैं, लगातार कुछ बोल रहे हैं वो।
2015 और 2020 विधानसभा चुनाव
जी जी जी,
दिल्ली में आपके स्टार प्रचारक है मनजिंदर सिंह सिरसा, जिन्होंने हिंदू राष्ट्र, हिंदू धर्म के लिए कहा था हिंदू होना ही पाप है।
दिल्ली के कितनी सीटें आई? अंडा। 2014 और 2019 सात सीटें लोकसभा की दिल्ली में, कितनी सीटें आई? अंडा।
जवाब दीजिए।
पश्चिम बंगाल में कितनी सीटें आई?
मनजिंदर सिंह सिरसा ने यह बोला था हिंदू होना ही पाप है।
लेफ्ट के साथ चुनाव लड़ा, अंडा। उत्तर प्रदेश में कह रहे थे लड़की हूं लड़ सकती हूं, कितनी सीटें आई?
आपका धर्म इतना कमजोर क्यों है? आपने उनको राष्ट्र, आपने उनको स्टार प्रचारक बनाया दिल्ली का, नहीं बनाया है?
दो। चलिए आप, आपसे ज्ञान नहीं चाहिए, अपनी डूबते हुए टाइटैनिक को बचाइए।
अपनी गिरबान में जाके देखिए मिस्टर गौरव, क्यों बनाया था आपने मनजिंदर सिंह सिरसा को?
भारत तोड़ो यात्रा के जो मुख्य व्यक्ति हैं उनको सीख दीजिए जाके, यहां हमसे मत लड़िए।
मनजिंदर सिंह सिरसा जो आपके स्टार प्रचारक है BJP के, MCD के, उन्होंने हिंदू धर्म के बारे में कहा था हिंदू धर्म होना ही पाप है, ये बोला था उन्होंने।
चलिए, चीयर लीडर आजकल फीफा वर्ल्ड कप चल रहा है, वहां पे कांग्रेस पार्टी चली जाए,
जवाब दीजिए। उन्होंने ये कहा था हिंदू धर्म एक कमजोर धर्म
लेकिन
जब वहां
है,
लेकिन लेकिन एक
गोल होगा तो
आपने उनको अपनी
सेकंड एक सेकंड एक
डांस वांस
पार्टी में क्यों लिया?
सेकंड एक सेकंड एक सेकंड, मुदित मुदित जी
करिएगा, ठीक है।
हिम्मत है तो जवाब दीजिए, क्यों लिया आपने पार्टी में?
मुदित जी मुदित जी मुदित ए, मुदित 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 जी, देखिए राहुल जी तो फीफा वर्ल्ड कप देख रहे थे जब कल एग्जिट पोल, जब परसों एग्जिट पोल आ रहा था तो एक ट्वीट करा कि वो फीफा वर्ल्ड कप देख रहे हैं।
शालीनता रखें, इनसे बोलिए, ईंट का जवाब पत्थर से देंगे हम। हाँ, इनको समझा दीजिए मिस्टर गौरव को, तमीज रखे जरा,
तो आप तो रिलैक्स मूड में है, आप तो भारत जोड़ो यात्रा के मूड में है।
तमीज से बात करेंगे, मैं तमीज से बात करूंगा, बदतमीजी करेंगे मैं छोड़ूंगा नहीं।
एक एक सेकंड एक सेकंड, कांग्रेस कांग्रेस पार्टी के लिए अगर मैं टेक अवे की बात
समझा दिए साथी
भारत तोड़ो
करूं, एक एक
को।
यात्रा, जोड़ो नहीं।
सेकंड मोदी जी, नाराज होने का वक्त नहीं है, आप अपनी बात को रखिए, वो अपनी बात को रखे, लेकिन क्या नहीं शालीनता शालीन शा, ए, मैं एक सेकंड ऑडियो डाउन करिए अब, ओके।
देखिए नाराज नहीं, आप शालीनता से मेरे से सवाल पूछे कोई दिक्कत नहीं है, बदतमीजी नहीं कीजिए। सॉरी, मैं अपनी इज्जत बेचने नहीं आया हूं चैनल पे।
और रामकृपाल सिंह, कांग्रेस पार्टी के लिए जो मैसेज है वो बड़ा लाउड एंड क्लियर है, शायद कांग्रेस पार्टी इसको समझ रही है या फिर ना समझने की एक्टिंग कर रही है।
देखिए, कांग्रेस पार्टी के लिए मैसेज नहीं, कांग्रेस पार्टी खुद ही मैसेज दे रही है कि हम पॉलिटिकल विकल्प नहीं हैं।
जी
कांग्रेस पार्टी को मुझे दुख के साथ कहना पड़ रहा है कि एक एक्टिविस्ट एक एनजीओ की तरह हो गई है। वो सीधे सीधे, मैं जनता को दोष नहीं देता, जनता आज भी कांग्रेस को एक विकल्प के रूप में चाहती थी, क्योंकि एक राष्ट्रीय पार्टी का कोई भी विकल्प राष्ट्रीय पार्टी होती है।
मैं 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 रुक करता हूं आपका, मेरे साथ राघव चड्ढा भी जुड़े हुए हैं काफी देर से।
लेकिन
राघव जी, आपको मेरी आवाज मिल पा रही है इस समय?
ठीक है।
जी जी, मिल पा रही है, मिल पा रही है आपकी आवाज, मिल पा
राघव चड्ढा, पहले तो आपको बहुत बहुत शुभकामनाएं। MCD में पहली बार आम आदमी पार्टी की जीत हो रही है, आ, लेकिन जो BJP की तरफ से एक बात रखी जा रही है, जो दावा किया जा रहा था arvind kejriwal द्वारा कि BJP 20 पे निपट जाएगी, लेकिन ऐसा हो नहीं सका।
रही है, thank you.
BJP ने अच्छी बड़ी टक्कर दी।
देखिए अमीश भाई, दिल्ली के लोगों ने अपने परिवार के बड़े बेटे arvind kejriwal जी को बड़े विश्वास के साथ दिल्ली सरकार की चाबी सौंपी थी। बिजली, पानी, शिक्षा, स्वास्थ्य में काम करने के लिए कहा था। बेहतरीन डिलीवरी के बाद आज दिल्ली की जनता ने फिर से एक बार अपने बेटे arvind kejriwal के हाथ में नगर निगम की चाबी सौंपकर दिल्ली की साफ सफाई का जिम्मा भी उन्हें दिया है। बेहतरीन जीत है। पंद्रह साल से नगर निगम में भाजपा की सरकार थी, बड़ी मजबूत सरकार थी। इन्होंने इस चुनाव में सात मुख्यमंत्री, सत्रह केंद्रीय मंत्री, सौ से ज्यादा सांसद, BJP, आरएसएस का पूरा राष्ट्रीय संगठन, सीबीआई, ईडी, सुकेश चंद्रशेखर से लेकर सबको मैदान में उतार दिया कि arvind kejriwal को रोको, आम आदमी पार्टी को रोको। फिर भी दिल्ली की जनता ने अपने बेटे arvind kejriwal को रिवॉर्ड दिया और, और
रा, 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 राघव जी, राघव जी, राघव जी, मेहनत मेहनत करना मेहनत करना तो कोई बुरी बात नहीं होती। आपके पास भी एक दो मुख्यमंत्री है, अरविंद जी और भगवंत मान जी, आप भी उन दोनों मुख्यमंत्रियों को लेकर प्रचार कर रहे हैं हर प्रदेश के अंदर, चाहे वो MCD का चुनाव हो, चाहे वो गुजरात का चुनाव हो, चाहे वो हिमाचल का चुनाव हो, प्रचार कर ही रहे हैं ना आप भी।
हाँ, नहीं, अच्छी बात, हम तो
आपके पास दो है तो आप दो के साथ कर रहे हैं, BJP के पास संख्या बहुत ज्यादा है तो वो ज्यादा के साथ कर रही है।
अमीश भाई, हम तो
जिस दिन आपके पास होंगे आप भी करिएगा।
नहीं नहीं, अच्छी बात है अमीश भाई। अमीश भाई, हम तो बहुत छोटी सी पार्टी हैं, हमारी क्या औकात कि हम इनका मुकाबला कर सकें। इनके पास तो सीबीआई भी है, ईडी भी है, इनकम टैक्स भी है, पता नहीं कितने मुख्यमंत्री, कितने सांसद, बेशुमार पैसा है, न जाने क्या क्या है। हम तो साधारण सी गरीब पार्टी हैं, लेकिन इस छोटी सी गरीब पार्टी को भगवान के आशीर्वाद से, जनता के आशीर्वाद से इतनी ज्यादा सफलता मिलती जा रही है, इसलिए क्योंकि हमारे साथ सच्चाई है, हमारे साथ ईमानदारी है और हम काम करते हैं लोगों के।
जी।
देखिए, एक मैसेज अमीश भाई जो मैं इस पूरे चुनाव से ड्रॉ करूंगा, वो संदेश दिल्ली ने पूरे देश को दिया और आप मेरे से सहमत होंगे। दिल्ली वालों ने कहा कि हम काम करने वालों को वोट देते हैं, बदनाम करने वालों को वोट नहीं देते हैं। BJP के लोगों ने रोज नए फर्जी वीडियो निकाले, arvind kejriwal जी पर कीचड़ फेंका, रोज कीचड़ फेंका।
मैं, मैं, मैंने एक रिपोर्ट कार्ड निकाली है, मैंने एक रिपोर्ट कार्ड निकाली है क्योंकि जी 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 मैंने एक मैंने एक रिपोर्ट कार्ड निकाली है।
दिल्ली के लोगों ने कीचड़ के एक एक बूंद का बदला, एक एक बूंद का बदला अपनी वोट की ताकत से लिया।
जी जी राघव जी बिल्कुल, लेकिन मैंने एक रिपोर्ट कार्ड निकाली है। मनीष सिसोदिया जिन पर शराब घोटाले का आरोप है, उनकी पटपड़गंज में चार वार्ड है, तीन में भारतीय जनता पार्टी जीती है, एक में आम आदमी पार्टी जीती है। अब मैं आता हूं सत्येंद्र जैन के वार्ड पे, शकूर बस्ती में।
ये, ये गलत विश्लेषण है।
नहीं, नहीं, गलत नहीं, गलत विश्लेषण क्या है, ये तो तथ्य है। तथ्य अगर ये तथ्य गलत है तो बताइए। मनीष सिसोदिया के पटपड़गंज में चार वार्ड आते हैं कि नहीं आते? चार में से तीन भारतीय जनता पार्टी जीती है नहीं जीती?
नहीं, तथ्य, तथ्य ठीक होगा, विश्लेषण गलत है।
Point number two, point number two, point number two, Shakur Basti में तीन वार्ड आते हैं, तीनों भारतीय जनता पार्टी जीती है।
मैं आपको बताता हूं, इसका जवाब दूंगा।
यानी कहीं ना कहीं करप्शन का टैग इस चुनाव में आप पे लग गया है थोड़ा। यानी पब्लिक ने तो उन दोनों इलाकों में सत्येंद्र जैन और मनीष सिसोदिया को इलाके में आपको हराने का काम किया है।
ये
ये सवाल है मेरा।
देखिए पहले देखिए पहले क्या हुआ अमीश भाई, 10 बजे तक, सुबह साढ़े दस बजे तक BJP को लग रहा था कि वो बहुमत का आंकड़ा पार कर जाएगी। तो पहले तो उन्होंने छत पे जाकर चीखा, चिल्लाया, ढोल नगारे से आपके कैमरे पर भी चिल्लाए कि हम जीत गए, केजरीवाल जी हार गए, केजरीवाल जी पर आरोप सिद्ध हो गए, फलाना हो गए, ढिमकाना हो गया। जब दिल्ली के लोगों ने इनको नकार दिया, इनके आरोपों को नकार दिया, बहुमत केजरीवाल जी को दे दिया, आशीर्वाद केजरीवाल जी को दे दिया, तो अभी स्टेट लेवल एनालिसिस छोड़कर माइक्रो एनालिसिस में आ गए कि भाई कोई एक चीज तो ढूंढ लो, कोई एक लॉजिक तो ढूंढ लो जिससे हमारी थोड़ी इज्जत बच जाए। अब ये जा रहे हैं एक फलानी इलाके में, कह रहे हैं बस इस विधानसभा का विश्लेषण करके हम कहेंगे अरे ये तो बदनाम हो गए, ये तो चोर है, फलाना है, ढिमकाना है। अगर इसी मापदंड से देखना है तो BJP के अपने प्रदेश अध्यक्ष, इनके आला कमान के शख्स adarsh gupta जिस विधानसभा से आते हैं उस विधानसभा की चारों सीटें हार गई, पूरी BJP हार गई, पूरी पूरी हार।
हाँ, हारी हारी भारतीय जनता पार्टी, मीनाक्षी लेखी के इलाके में हारी, लेकिन गौतम गंभीर के इलाके में जीती।
तो कहने की, तो ये कहना, इसीलिए मैं कहना चाह रहा हूं अमीश भाई, ये बहुत ही बच्चों वाला असेसमेंट है, विश्लेषण है कि हम दिल्ली के एक विधानसभा में घुस जाएं, उसके चार वार्ड के नतीजों के हिसाब से पूरा विश्लेषण कर लें।
नहीं, इलाका किसका है? डिप्टी सीएम का इलाका है।
ये दिल्ली का चुनाव था, दिल्ली के स्तर पे चुनाव था और दिल्ली का, दिल्ली का जो नतीजा आया है,
जैसे BJP के प्रदेश अध्यक्ष के इलाके में हारी है, जैसे BJP के प्रदेश अध्यक्ष के इलाके में आती है तो वो खबर है। ऐसे ही डिप्टी सीएम के इलाके में अगर आम आदमी पार्टी हार रही है, अगर सत्येंद्र जैन जो कि जेल में है, तिहाड़ जेल में बंद है, उनके इलाके में हार रही है, ये खबर है।
हाँ, तो कोई, मैंने आपको जवाब दिया ना, जवाब दिया
ये ये जी जी आप चलिए, ये आपका आप, आप आपका जवाब जो है वो हम आपके जो जवाब को हम पब्लिक भी सुन रही है।
मैं नहीं, खबर आप चलाएं, मैं खबर चलाने से रोक नहीं रहा, लेकिन लेकिन हाँ देखिए अमीश भाई, दिल्ली के लोगों ने जितनी भी साजिशें जितनी भी साजिशें BJP ने रची हमारे लिए, जितने भी चक्रव्यूह हमारे लिए रचे, इन्होंने तो एक ठग को जो तिहाड़ जेल में सजा काट रहा है उसको भी स्टार प्रचारक बनाकर मैदान में उतार दिया।
जी, आपके जवाब को पब्लिक भी सुन रही है। मेरा अगला मेरा अगला सवाल। जी।
इतनी भाजपा बौखलाई हुई थी कि कहीं arvind kejriwal को रोक लो, कुछ भी करके आम आदमी पार्टी को रोक लो, लेकिन ये दिल्ली के लोग हैं, इन्होंने सारी साजिशें फेल कर कर एक बड़ा संदेश दिया।
ठीक है, थोड़ा जी जी एक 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 एक, एक और बात है। जी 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 2020 में आपका जो वोट शेयर था उससे 12% वोट शेयर आपका कम हो रहा है, कम हुआ इस बारी। उसको उसका विश्लेषण आप कैसे करते हैं एज अ पार्टी लीडर, क्योंकि आप आम आदमी पार्टी के बड़े नेता हैं, मेंबर ऑफ पार्लियामेंट है, सह प्रभारी रहे पंजाब के चुनाव में भी, सह प्रभारी हैं गुजरात के चुनाव में भी। जो आपका 2020 से ढाई सालों में जो वोट शेयर कम हुआ है 12%, how do you take it?
देखिए, <clears throat> हर पार्टी को चुनाव के बाद विश्लेषण करना चाहिए। बहुत जगहों पे हमें जिन वार्ड्स में कुछ कुछ में लग रहा था हम बहुत अच्छा करेंगे, वहां हमने सामान्य किया। कुछ वार्ड्स ऐसे हैं जहां हम सोच रहे थे हम सामान्य करेंगे, वहां हमने बहुत अच्छा किया। क्या कारण रहे, कौन सी जगह कमी रही, हर पार्टी को विश्लेषण करना चाहिए। हमारा बहुमत आ गया, हमारी सरकार बन रही है, इसका यह मतलब नहीं कि हम विश्लेषण नहीं करेंगे अमीश भाई, बिल्कुल विश्लेषण करेंगे। और खास तौर पे मैं आपके चैनल पर यह आपको आश्वासन दे दूं कि जिन्होंने वोट दिया उनके लिए काम करेंगे, जिन्होंने वोट नहीं दिया उनके लिए दुगना काम करेंगे ताकि जिन्होंने नहीं दिया अगली बार वो भी हमें वोट दें। पूरी मेहनत से काम करेंगे। लेकिन मेरी एक बिन मांगी सलाह BJP तक पहुंचा दीजिएगा कि BJP के लोगों को विश्लेषण करने की ज्यादा जरूरत है कि क्या उनकी नकारात्मक राजनीति, गाली देने की, झूठे आरोप लगाने की और कीचड़ उछालने की राजनीति, मुद्दों से भागने की राजनीति दिल्ली के लोगों ने नकार दी, तो क्या BJP गलत रास्ते पे तो नहीं है?
जी। जी। अच्छा, एक राघव चड्ढा
ये वो पार्टी है जो अटल बिहारी वाजपेयी जी ने कहा था कि मैं एक, एक, एक सांस,
जी। जी जी, आप अपनी बात को कंप्लीट करिए Raghav ji. Raghav, make your point.
मैं कह रहा था अटल बिहारी वाजपेयी जी, वो, वो, ये उनकी BJP हुआ करती थी जिन्होंने एक सांसद कम होने पर इस्तीफा दे दिया था प्रधानमंत्री के तौर पे और कहा मैं सरकार छोड़ता हूं, अगर मुझे एक सांसद की कमी है और मेरे पास बहुमत नहीं है तो मैं कोई सांसद खरीदूंगा नहीं, मैं ब-, मैं इस्तीफा देता हूं। आज यही BJP, वही नकारात्मक गाली गलौज की राजनीति करने वाली BJP खुले में कह रही है कि हम पार्षद खरीदेंगे, हम हॉर्स ट्रेडिंग करेंगे।
जी। लेकिन
कर लो जितनी कोशिशें कर सकते हो, ये भी आम आदमी पार्टी के लोग हैं, ये बिकने वाले नहीं है।
अच्छा, एक, एक, एक अच्छा, क्या मतलब जी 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 अच्छा, क्योंकि क्योंकि आपको मेयर आप आप ओके, आपने ये बात कही, आपने ये बात आप आ, आपने आप, आपने ये बात की कि हॉर्स ट्रेडिंग करने की कोशिश कर रही है।
लेकिन सवाल BJP से कि क्या आज वो दिल्ली के लोगों ने जिन्हें नकार दिया, जिस BJP को उखाड़ फेंका अब नगर निगम से, आज ये फिर चोर दरवाजे से एंट्री करना चाहेगी।
आ, आपने पहले भी बोला था कि आपको कुछ विधायक खरीदने की कोशिश हुई, प्रयास हुई। क्या आपको लग रहा कि अभी भी 134 सीटें जीतने के बाद भी इस क्लोज कंटेस्ट के अंदर, जहां पे BJP के पास 104 का नंबर है, सात सांसद भी भारतीय जनता पार्टी के, वो भी वोट डालेंगे, उस क्लोज कंटेस्ट में आपको डर लग रहा है कि मेयर आपका चुन पाएगा या नहीं चुन पाएगा?
इनकी कोशिशें अमीश भाई 2013 से जब हमने पहली बार चुनाव लड़ा था तब से चल रही हैं कि आम आदमी पार्टी को खरीद लो, उसके लोगों को खरीद लो। पंजाब की सरकार तोड़ने का भी ऑपरेशन लोटस की नाकाम कोशिश करी, ऑपरेशन लोटस की कोशिश इन्होंने दिल्ली में करी। मैं आपको 2013 में ले जाता हूं, भाजपा को बहुमत के लिए सिर्फ 4 विधायक चाहिए थे, इनके दिल्ली में 70 में से 32 थे, 4 मिल जाते तो 36 पे इनकी सरकार बन जाती।
जी
आम आदमी पार्टी के पास 28 थे, ये एक साल लगे रहे, हमारे 28 में से एक नहीं खरीद पाए। आम आदमी पार्टी वाले उस मिट्टी के नहीं बने जो बिक जाएं। लेकिन सवाल हमसे नहीं होना चाहिए, सवाल BJP से होना चाहिए कि आपको दिल्ली की जनता ने नकार दिया, 15 साल के बाद आपको उखाड़ फेंका, आपकी राजनीति नकार दी, क्या अब, अब आप खरीद फरोख्त करोगे?
<laughs> ये तो आप, लेकिन आप जी जी लेकिन लेकिन ये तो सबूत आपको लाने पड़ेंगे कोरे जी जी चुनावों में चुनावों में ये जमा खर्च तो बहुत हुआ।
और अमीश भाई,
मेरा अगला सवाल, क्योंकि आप गुजरात के सह प्रभारी हैं, कल के लिए लड्डू खरीदे कि नहीं खरीदे, या फिर आपको लगता है कि आज का दिन अगर आम आदमी पार्टी का है तो कल भारतीय जनता पार्टी का होगा? अगर 27 साल बाद भी BJP सरकार बनाने में कामयाब रहती है, जैसे एग्जिट पोल दिशा दिखा रहे हैं, BJP एक बड़ी जीत दर्ज कर सकती है।
<clears throat> देखिए, मेरा अपना ये मानना है कि बतौर सह प्रभारी कि जितने भी एग्जिट पोल्स नतीजे दिखा रहे हैं और आम आदमी पार्टी को जो वोट प्रतिशत दे रहे हैं उससे कहीं बेहतर करेगी आम आदमी पार्टी, क्योंकि जब पहली बार कोई भी पार्टी चुनाव लड़ती है एग्जिट पोल उसे बहुत कम आंकते हैं, कम गिनते हैं।
सीटें कितनी?
मुझे कंप्लीट करने दीजिए, उसे कम आंकते हैं क्योंकि एग्जिट पोल ये भांप नहीं पाते हैं कि उनको कौन वोट दे रहा है, कितना वोट दे रहा है और क्यों वोट दे रहा है।
जी,
2013 में जब हम पहला चुनाव लड़े थे, एग्जिट पोल ने हमें 4 सीटें दी थी, हमारी 28 सीटें आई 70 में से। तो एग्जिट पोल एक नई पार्टी को भांप नहीं पाते।
दिल्ली के MCD के एग्जिट पोल ने आपको दिल, जी जी जी,
मेरा अपना मानना है कि ज्यादा होगा, लेकिन फिर भी, फिर भी, फिर भी, फिर, फिर भी अगर हम एग्जिट पोल्स के जितना आंकड़ा दिखा रहे हैं 15, 17, 20% वोट शेयर दिखा रहे हैं गुजरात में, गुजरात में, गुजरात में 15, 17, 18, 20% जितना वोट शेयर एग्जिट पोल दे रहे हैं, अगर मान लीजिए फर्ज करिए उतना भी आता है तो आम आदमी पार्टी एक राष्ट्रीय पार्टी बनती है।
दिल्ली के एग्जिट पोल ने आपको ज्यादा सीटें दी थी, लेकिन आई कम है आपकी। दिल्ली के एग्जिट पोल ने
आजाद भारत के इतिहास में सबसे तेज रफ्तार से बढ़ने वाली पार्टी।
नहीं, इसमें ये ये विश्लेषण है कि आम आदमी पार्टी नेशनल पार्टी ब, ब, बन सकती है अगर उसका छह परसेंट वोट शेयर आता है।
हमें अमीश भाई बने हुए 10 साल हुआ है, 10 साल में हमारी 2 राज्यों में सरकार है, 10 से ज्यादा सांसद हैं।
जी, एक एक
ये विश्लेषण नहीं है, ये तो ये, ये, ये फैक्ट्स हैं, ये, ये this is a, this is a fact.
बिल्कुल फैक्ट है, मतलब विश्लेषण फैक्ट, विश्लेषण भी फैक्ट्स पे ही होता है।
लेकिन एक मैं बड़ी चीज रमेश भाई मुझे आधा मिनट दीजिए, आधा मिनट,
जी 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 तीस सेकंड है, बोलिए
आधा, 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 आधा मिनट दीजिएगा अमीश भाई।
प्लीज प्लीज प्लीज।
एक बड़ी बात मैं आपके पास छोड़ना चाहूंगा क्योंकि आप भी विश्लेषण करते रहते हैं पॉलिटिकल। पहली बार ऐसा हुआ कि आम आदमी पार्टी ने सत्तारूढ़ BJP के खिलाफ मुकाबला लड़ा। अक्सर एक धारणा बनाने का प्रयास BJP करती है कि आम आदमी पार्टी वही वही चुनाव जीतती है जब उनका मुकाबला कांग्रेस से होता है और कांग्रेस सरकार में होती है तो आम आदमी पार्टी जीत जाती है, जैसे कि दिल्ली में सरकार बना ली, जैसे कि पंजाब में सरकार बना ली। यह विश्लेषण पूरी तरीके से ध्वस्त हो गया। यहां पर इस छोटे से नगर निगम के चुनाव को BJP ने पहले एक राष्ट्रीय चुनाव बना दिया, एक हाई वोल्टेज इलेक्शन, और इस इलेक्शन में आम आदमी पार्टी ने सत्ता में बैठी BJP को उखाड़ फेंका और उसे हरा दिया। यह राष्ट्रीय राजनीति के लिए बड़ा महत्व रखता है, कहीं ना कहीं यह झलकी देता है राष्ट्रीय राजनीति की, जिसमें आने वाले समय में मुकाबला आम आदमी पार्टी बनाम BJP और, और केजरीवाल बनाम मोदी होने जा रहा है।
ये तो BJP वाले तो हैदराबाद नगर निगम का चुनाव भी ऐसे ही लड़ा था, अमित शाह गए थे वहां पर। इस बार तो अमित शाह आए नहीं दिल्ली में। केजरीवाल बनाम मोदी होने जा रहा है। आप हमारे साथ रुकिए, मेरे साथ गौरव भाटिया भी हैं, वो भी अपनी बात को रखना चाहते हैं। गौरव, गौरव केजरीवाल बनाम मोदी होने जा रहा है, what is your take?
मैं, मैं दूसरी, मेरे और बड़े सारे, बड़े सारे मीडिया चैनल्स आए हुए हैं जो बात करना चाह रहे हैं, मैं आपसे एक मिनट में विदा लूंगा।
जी, लेकिन एक मिनट, एक, एक, एक डेढ़ मिनट तो रुका जा सकता है राघव भाई, मेरे निवेदन के ऊपर, मेरे गुजारिश है आपसे, एक डेढ़ मिनट। ओके, गौरव,
नहीं नहीं, आपके निवेदन।
गौरव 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 भाटिया, केजरीवाल बनाम मोदी होने जा रहा है, यो, यो गौरव भाटिया, your point.
देखिए, सबसे पहले तो मैं सबसे पहले मैं बधाई देना चाहूंगा राघव चड्ढा को और arvind kejriwal को, उनकी जीत यहाँ पे हुई है और जो जनादेश आए उसको स्वीकारना चाहिए। भारतीय जनता पार्टी हमें यही सिखाती है। मैं एक बात जरूर कहूंगा, जैसे प्रश्न पूछ रहे थे, पहले तो भ्रष्टाचार पे मैंने जो प्रश्न पूछा था कि हमने पुरजोर तरीके से ये मुद्दा उठाया और जो जो मंत्री थे, सत्येंद्र जैन हो चाहे वो इनके और मंत्री हों, जिन्हों मनीष सिसोदिया अपनी कॉन्स्टिट्यूएंसी में वो हारे हैं, हमने ये देखा। दूसरी बात, arvind kejriwal ने कहा था 230 सीटें आएंगी, 20 सीटों से कम भाजपा की आएंगी, 104 आई हैं। ये दर्शाता है कि हमारा जनाधार जो है वो बड़ा है। तीसरा मेरा एक और पूछना यह है कि आप कहते थे कि मनीष सिसोदिया अरेस्ट हो जाएंगे, सीबीआई का दुरुपयोग हो रहा है, लेकिन ऐसा हुआ नहीं, तो अब arvind kejriwal को माफी नहीं मांगनी चाहिए क्या?
जी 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 जी, जवाब ले लेते हैं। जी जी जी, ओके राघव जी जवाब।
<clears throat> जब देखिए, जब चार छह महीने रोज छत पे चढ़ के इन्होंने चिल्लाया, छाती पीट के चिल्लाया कि मनीष सिसोदिया ने कोई घोटाला कर दिया, रोज प्रेस कॉन्फ्रेंस करी, लेकिन जब सबूत देने की बात आई, जिसे कानूनी भाषा में चार्जशीट कहते हैं, तो चार्जशीट के नाम पे BJP की एजेंसियों के पास कुछ भी नहीं था। मनीष सिसोदिया का नाम तक पंद्रह हजार पन्नों की चार्जशीट में नहीं था। इन्होंने तो खुद मनीष सिसोदिया को क्लीन चिट दी। और मैंने आपको कहा अमीश भाई, एक विधानसभा स्तर पे विश्लेषण करना कि इस वार्ड में क्या हुआ, इसमें क्या नहीं हुआ, ये गलत होगा। आज सबसे बड़ी बात यह है कि भारतीय जनता पार्टी को दिल्ली के लोगों ने उखाड़ फेंका, उनकी नकारात्मक राजनीति को रिजेक्ट करते हुए नगर निगम की भी चाबियां अपने बेटे arvind kejriwal के हाथ में सौंपी कि आप चलाओ नगर निगम, आप साफ सफाई करो, हम इस नेगेटिव पॉलिटिक्स में नहीं पड़ते।
जी जी राघव, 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 मेरा आखिरी, मेरा आखिरी सवाल है, क्योंकि राघव, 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 मेरा आखिरी सवाल है आपसे।
और मेरा, मेरा
राघव, राघव जी, राघव जी, मेरा आखिरी सवाल है, आम आदमी पार्टी लिख के देती, एक सवाल आखिरी है मेरा आपसे, आखिरी सवाल है, आम आदमी पार्टी हमेशा आपके बड़े नेता लिख के देते हैं कि कितनी सीटें आ रही हैं, गुजरात में कितनी सीटें आ रही है कल आपकी, और हिमाचल में कितनी आ रही है?
भाई, मेरे, मेरे सामने बहुत सारे कैमरे खड़े हैं, मुझे जी
लास्ट वर्ड,
अब आप अ, मेरा, अ, सीटें, सीटों के बारे में मैं उस कितनी, अ, कन्वर्जन होगी उस पे ना जाते हुए मेरा अपना मानना है कि 25 से 30% वोट शेयर तो, तो नहीं, नहीं तो आम आदमी पार्टी का वर्स्ट केस सिनेरियो में आएगा और 40 के ऊपर प-, भी हमारा वोट शेयर जा सकता है।
फिर भी आंकड़े,
एक परिवर्तन की आंधी जो हमने देखी, फील करी, महसूस करी गुजरात में, मैं उसके आधार पे आपको ये कह रहा हूं।
सीटें, सीटें देखिए, नंबर इंपॉर्टेंट होता है।
लेकिन जो भी देखिए वोट परसेंटेज मैं आपको बता सकता हूं, सीटों का आकलन करना, अ, अभी बिल्कुल उचित नहीं होगा। मेरे हिसाब से हमारी सरकार बननी चाहिए, लेकिन वोट परसेंटेज मैं आपको जरूर बता सकता हूं।
हिमाचल, हिमाचल प्रदेश पर अरविंद जी ने लिख के दे रखा है कुछ सीटों के बारे में।
हिमाचल में मैं अमीश भाई पर्सनली इन्वॉल्व नहीं था, मैं सह प्रभारी था गुजरात का।
जी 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 चलिए, बहुत बहुत शुक्रिया
नहीं, मैं गुजरात में सह प्रभारी के तौर पे खुद इन्वॉल्व था चुनाव में, तो मैं गुजरात का ज्यादा विश्लेषण कर सकता हूं।
जी, बहुत बहुत शुक्रिया आपका हमारे साथ जुड़ने के लिए। रामकृपाल जी आपका भी बहुत बहुत शुक्रिया हमारे साथ जुड़ने के लिए। Gaurav Bhatia, pleasure having you, thank you so much. आप तमाम लोगों का बहुत बहुत शुक्रिया, thank you so much. Mudit Agarwal, hard day for you, for for your party. लेकिन आज के चुनाव का जब हम निष्कर्ष निकालते हैं तो एक निकलता है कि यह जनादेश 2025 के लिए भी एक बहुत बड़ा संदेश है और कांटे की टक्कर के मुकाबले में आम आदमी पार्टी ने जीत दर्ज करी है, इसमें भी कोई दो राय नहीं हो सकती। लेकिन BJP का वोट शेयर बढ़ा है 2020 के मुकाबले और आम आदमी पार्टी का वोट शेयर कम हुआ है। लेकिन कहा जाता है जो जीता वही सिकंदर। नमस्कार।